नमस्कार, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है, इलेक्शन हो गए, आचार संहिता भी हट गई और भर्तियों का दौर स्टार्ट हो गया है। तो आपके लिए एक लेटेस्ट अपडेट लेके आया हूं। आरआरबी बैंक की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है, शॉर्ट नोटिफिकेशन, जिसके अंदर एक रिक्रूटमेंट की बात की गई है। तो हर एक चीज़ आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कौन फॉर्म फिल कर सकता है। तो इसलिए आप मेरे साथ आखिरी तक बने रहें। अगर आप हमारा व्हाट्सएप और Telegram Group ज्वाइन करना चाहते हो तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब बात करते हैं जो आरआरबी की तरफ से एक शॉर्ट नोटिफिकेशन आया है, ये जो भर्ती आई है कितने पदों पे आई है या कितने पदों पे आ सकती है, कौन से डिपार्टमेंट में आई है और कौन कौन सी लेवल पे ये पोस्टें आई है। सबसे पहले मैं बात करूं, ये आरआरबी के अंदर जो बैंक की वैकेंसी आई है, ये रूरल बैंक है, जो हमारे Gramin bank है, उनके लिए एक शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है। पोस्ट की बात करूं तो पोस्ट ये आती है तो काफी अच्छी खासी पोस्टें इसकी आती है। ये जो पोस्टें रहती है रहेगी लगभग 8000 से 10000 के आसपास ये पोस्टें रहने वाली है, क्योंकि अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आया, फुल नोटिफिकेशन कल तक या एक दो दिन में आ जाएगा, हो सकता है आज आज ही आ जाए रात को, तो क्योंकि उसके बाद मैं आपको अलग से वीडियो बना के इन्फॉर्म करूंगा। फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहे हैं? शॉर्ट नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग 7 जून को फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं और 27 जून इसकी लास्ट डेट रखी गई है। पोस्टें कौन सी है? स्केल 1 की, सेकंड की और ग्रेड थर्ड की, तीनों पोस्टों के लिए फॉर्म जारी होंगे। मतलब तीनों पोस्टों के लिए जब फॉर्म जारी होंगे तो अच्छा खासा इसके अंदर रिक्रूटमेंट होने वाला है। अब बात करते हैं जो क्लर्क और पीओ का जो प्री एग्जाम भी इन्होंने बता दिए, मेंस की बता दी है कि इनकी एग्जाम डेट क्या रहेगी। जैसे कि आपको पता है इसका एग्जाम कौन कराता है, आईबीपीएस कराता है, और उसका नोटिफिकेशन के 40 से 45 दिन के अंदर अंदर ये अपना एग्जाम करा लेते हैं। क्लर्क और पीओ का जो प्री होगा वो अगस्त 2024 के अंदर होगा। क्लर्क का मेंस 6 अक्टूबर 2024 है, पीओ का मेंस 29 सितंबर 2024 रहने वाला है, ठीक है। और स्केल सेकंड और थर्ड का जो कि सिंगल ही एग्जाम होगा वो 29 सितंबर 2024 को कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो ये इसकी एग्जाम डेट है। जो कैंडिडेट वेट कर रहे थे काफी टाइम से कि कब इसका एग्जाम होने वाला है, तो इन्होंने एग्जाम डेट भी साथ में दे दी है। फीस की बात करूं, अभी तक जैसे कि आपको पता है बैंक का कोई भी नोटिफिकेशन आता है उसकी फीस मोस्टली आठ सौ पचास रुपये रहती है। अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं किया है, जैसे फुल नोटिफिकेशन आएगा तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा। एज लिमिट की बात करें 18 से 28 नॉर्मल रहती है। जैसे ही आप कोई कैटेगरी वाले हो एससी एसटी ओबीसी, तो आपको अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आयु सीमा में भी छूट मिलेगी। क्वालिफिकेशन मेन है। क्वालिफिकेशन अगर आप ग्रेजुएशन वाले हो, ग्रेजुएशन में आपके पास कोई भी है, बीए है, बीएससी है, बीकॉम है, बीटेक है, कुछ भी किया है, अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हो। कंप्यूटर नॉलेज होना डिजायरेबल है, मतलब नेसेसरी नहीं है, कंप्यूटर का काम तो आपको आना चाहिए, क्योंकि अगर सारा काम आजकल बैंक का किस में होता है, कंप्यूटर पे होता है, तो कंप्यूटर नॉलेज एक तरह से डिजायरेबल रखा है, आपको कंप्यूटर नॉलेज होना जरूरी है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। स्केल फर्स्ट की बात करते हैं, ग्रेड फर्स्ट की बात करें, इसमें आपका प्री होगा, मेंस होगा और इंटरव्यू भी होने वाला है। जब आप प्री क्वालिफाई करोगे फिर मेंस में जाओगे, मेंस क्वालिफाई करके आप इंटरव्यू के लिए जाओगे। स्केल सेकंड और थर्ड में आपका ओनली सिंगल एग्जाम रखा है, सिंगल एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद आपको इंटरव्यू कॉल आने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं क्लर्क की। क्लर्क में आपका प्री और मेंस होगा, आपका कोई भी इंटरव्यू इसके अंदर नहीं कंडक्ट किया जाएगा। एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं। एग्जाम पैटर्न आपको पता है, प्री मेंस इंटरव्यू इसी बेस पे बैंकिंग का रहने रहता है हमेशा। तो प्री की बात करूं, रीजनिंग में पहले 40 क्वेश्चन आएंगे और मैथ में 40 क्वेश्चन, आपको 80 क्वेश्चन 80 नंबर के देखने को मिलेंगे। नेगेटिव मार्किंग भी रहती है और 45 मिनट आपको टाइमिंग मिलेगा, क्योंकि बैंक के अंदर सबसे ज़्यादा जो फैक्टर सिलेक्शन के लिए मेजर करता है वो आपकी स्पीड और टाइमिंग ही है, और आपकी एक्यूरेसी भी अच्छी होनी चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं मेंस की। तो मेंस अगर आप जब प्री क्लियर करोगे तो आप मेंस के लिए जाओगे। मेंस में रीजनिंग के 40 क्वेश्चन 40 नंबर के, एप्टीट्यूड के 40 क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस के भी 40 क्वेश्चन, हिंदी और इंग्लिश के दोनों में से कोई एक रहेगा 40 क्वेश्चन, और कंप्यूटर के भी 40 क्वेश्चन, 200 क्वेश्चन 200 नंबर को आपको देखने को वहां पे मिलेंगे और 2 घंटे आपकी टाइमिंग इसके अंदर रहने वाली है, क्योंकि 2 घंटे में आपको 200 क्वेश्चन करना है। और बैंक में ये भी रहता है कि हर एक सेक्शन के अंदर आपको पास होना जरूरी है। मान लो आप ज़्यादा नंबर आ रहे हो फिर भी कोई एक सेक्शन आपका रह गया या जीएस का रह गया, कोई रीजनिंग का रह गया, तो आपके लिए गड़बड़ हो सकता है। तो आज की अपडेट यही थी। आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो, Telegram Group में कर सकते हो, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इसी तरह की लेटेस्ट जॉब अपडेट, एग्जाम से संबंधित न्यूज़ पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।